हाँ तो गाइस Firebolt के तरफ से उनका एक और निया Bluetooth Calling वाला एक तगड़ा Smartwatch लोन चुने वाला है जिसका नाम होगा Firebolt Hulk और भाई ये जो Smartwatch है ना सच में काफी तगड़े फीचर से साथ में हैं इसमें आपको मिलता है 1.78 इंचर का एक बड़ा AMOLED डिस्प्ले साथ में Bluetooth Calling वाला फीचर जिससे कि आप इस Smartwatch में कोल पे बात भी कर सकते हो भाई देखो अगर आप भी एक Flexible Level का Smartwatch भाई करने की सोच रहें तो इस वीडियो में आप बने रहे ना क्योंकि इसी वीडियो में आपको बताऊंगा इस नई Smartwatch के सारे Features कि नई Smartwatch में आपको क्या क्या Features मिलेंगे Price क्या होगी and Launch Date क्या होगी सब कुछ आपको इस वीडियो में पता चल जाएगा तो बने रहे ये वीडियो में वीडियो को स्टार्ट करता है देखो सबसे पहले में Launch Date की बात करता हूँ तो 23 अगस्त को ये अवेलेबल होगा Flipkart पर दिन में 12 बजए और भाई जो प्राइस है वो इस वीडियो के end तक आपको पता चल जाएगा क्योंकि इसका जो expected price है वो मैं आपको बता दूँगा final price अभी आया नहीं है जिसे ही update होगा मैं आपको final price इसका update करूँगा वैसे क्या price का हो सकता है वो वीडियो के end तक आपको पता चल जाएगा वीडियो स्टार्ट करने से पहले ही मैं आपको एक चीज़ बता आता हूँ कि noise भी अपना एक नया smartwatch launch करने वाला है noise color fit ultra 2 buzz नाम करके जो कि same इसी category का smartwatch है इसमें भी आपको वेसे ही features मिलता है तो अगर आप इन दोनों में comparison वीडियो चाहते हैं तो मुझे comment box में जरूर से बता दीजेगा comparison वीडियो आपको जरूर से मिल जाएगी कि इन दोनों में से कौन स्ट आपको buy करना चाहिए फिलाल बात करते हैं इस वीडियो की इस smartwatch की firebolt hull की सबसे पहले में design की बात करूँगा same आपको एक rectangle shape design मिल जाता है देखने में काफी premium है काफी तगड़ा smartwatch है देखने में unboxing वीडियो में मिल जाएगी तो देखो भाई second बात करते हैं इसकी display की 1.78 inches का एक बड़ा AMOLED display आपको मिलता है quality काफी अची होगी 368 x 448 का pixel resolution मिलता है and 550 needs का brightness मिलता है अब आप सोच सकते हैं जो clarity होगी वो कितना तगड़ा आपको मिलेगा साथ में AMOLED display है तो always on display भी आपको मिलेगा तो मेरे साब से display level काफी तगड़ा आपको मिलेगा इस बात करता हूँ इसके health features and sensors की भाई सारे health features and sensors आपको मिलेगे heart rate monitoring, sleep rate monitoring, breathe mode, spo2 हो गया, calorie count कर सकते हो, step आप इसमें count कर सकते हो, everything सारी चीज़ी है आपको इसमें मिल जाएगी second में बात करता हूँ इसके sports mode की तो भाई यहाँ पर आपको मिलता है hundred से भी जादा sports mode जो कि आप अपने coding day life के साब से इसमें use कर पाऊगे दिन बात करता है इसके smart features भाई देखो bluetooth calling का feature आपको इसमें मिलता है तो calling वाले सारे features आपको मिलेंगे dialing paid आपको मिलेगा recent call आपको मिलेगा contact आप इसमें save कर सकते हो call पर बात आप इससे कर सकते हो build-in speaker build-in mic आपको मिलेगा music आप इसमें सुन सकते हो इसको मिल जाते हैं दिन बात करता हूं इसके protection की तो IP67 का protection आपको इहावर मिलता है एक अच्छा आसा protection आपको मिलेगा डेल लाइफ में आप इसको और battery backup आपके users पर depend करेगा आप जिससे साबसे उसको यूज करोगे उससे साबसे आपको बेटरी बेकप मिलेगा वही देखो सारे features में आपको बता चुका हूँ expected price अगर मैं आपको बता हूँ तो around 4000 इसका प्राइज आपको मिलेगा 4000 से उपर नीचे हो सकता है क्योंकि expected मैं आपको बता रहा हूँ